हलो दोस्तों वेलकम एंड वेलकम बैक टो माई चैनल आई होब यू आर डूइंग कोड एन वेरी पॉस्टिव दोस्तों आज मैं आपके साथ एक प्राक्तिक और घरेलू नुस्खा शेयर करने जारी हूं सफीर बालो को बढ़ती उमर में किस तरीके से आप पूरी तरीके से क उमर्ण टाला बना सकते है वो भी बिना किसी केमिकल के और बिना किसी डय के सुचगी दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के स्रैमेट को बनाना को जादा मातरा में ने ऐहाँ ले ले रखी है आप ऐसे लें क्योंकि जब हम इसका बीनानी है तो पत्तिया धीरे जब்ी भरश् इसलिए आपको यहाँ पे curry leaves लेना है ठीक है curry leaves में बीटा कैरोटीन प्लस विटामिन्स और मिनरल्स की बहुत जादा मात्रा होती है curry leaves आप अपने बालों में जब भी apply करते हैं तो आपके बाल बहुत ही तेजी से growth होती है बालों की और अगर हम grey hair की बात करें तो grey hair के लिए यह रामबाण है बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा असरदार है आपके सफेद बालों को कालर करने के लिए तो चली यहाँ पे क्या करते हैं इन पत्तियों को हम अलग कर लेते हैं एक प्लेट में तो यहाँ पे एक मैंने वैसे लिया हुआ है और इन पतियों को इस तरीके से आपको दावते जाना है फ्रेश पत्ती आपको लेनी है फ्रेश पत्ती ही आपको लेनी हैं पाॉड़र का इस्तेमाल नहीं करना है वेकाउस पाॉडर में कुछ भी mix हो सकता है तो सारी पतियों को इस तरीके से हम यहां पे तोड़ करके मतलब Leafs को अलग कर लेंगे इस तरीके से तो मैंने यहां पे सारी पतियों को निकाल लिया है और यह देखी, डंठल अलग है और पतिया अलग है अब आपको क्या करना है बढ़ना है अपने किचन की तरब और हम इसे रोस्ट करेंगे और आपको यहाँ पे लोही की कड़ाई का ही इस्तमाल करना है अगर आपके पास नहीं है तो आप अलुमिनियम यूज़ कर सकती है और अगर है तो प्लीस लोही की कड़ाई का ही इस्तमा आपको कलर दिख रहा है यह ब्लैक ना हो जाए यानि कि अच्छे से रोस्ट ना हो जाए धीमी आज पे ही आपको करना है तेज आज पे नहीं करना है तेज आज पे करेंगी तो आपको भी पता है अच्छे से कि यह जल जाएंगी तो हमें इने जलाना नहीं है हमें इने रोस् करी पत्ते में बहुत सारी अंटियोंट्स पाये जाते हैं चोकि हमारे शलीर के लिए भी फादयमंद होते हैं आपकी इत्वचा को कांती में बनाते हैं तो आपको इन्हें धीमी आज पर इस तरीके से रोस्ट करना है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां धीरे-ऴरे पत्यों का कलर छेंज हो रहा है और बिल्कुल क्प्ली इस तरीके से जब पत्यां आपका कलर छेंज हो जाए तो gas केे flame को आपको बंद कर देना है innhे ठंडा करना है और इसके बार मिक्सी में अच्छे से क्या करने लेना है इनको बिलकुल fine powder बना लेना है और पैसको यहां पर mix में अच्छे से grand कर लिया है इसका powder बना लिया है तो अब इस powder से हम बनाएंगे आज का नुस्का तो इसके लिए आपको यहां पे clean bowl ले लेना है और इसमें आपको add करना है इस curry leaves के powder को एक चमच curry leaves powder आपको add करना है इस bowl के अंदर और इसमें add करना है एक चमच अलोवेरा जल एक चमच अलोवेलर जल आपको इसमें एड़ करना है इसके साथ ही आपको यहां पे एक चमच करीब बादाम का ते डालना है या फिर आप विडामिल ए की कैपसूल जो है वो भी एड़ कर सकती है अब आपको सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है बालों को अच्छे से कॉम करना है और डी टैंगल करते हुए अपने बालों के स्कैल्प में लगाना है इसके बाद अपने बालों में लगाए इसे रात में लगा करके सोऊएं तो ज़्यादा बहतर है otherwise आप इसे दिन में भी apply कर सकती है तो आपका pack यहाँ पे ready हो गया है आप चाहें तो यहाँ पे plant base aloe vera gel भी इस्तमाल कर सकती है बट उसे आपको store नहीं करना है pack को आपको हफ़ते में एक बार apply करना है और इसके साथ साथ आपको daily regular base पे curry leaves की fresh पत्यों को खाना है अगर आज से ही आपने यह शुरू करना तो आपको white hair की problem तो होगी नहीं इसके अलावा बालों में और जो समस्याइं हैं वो भी नहीं होगी अगर आप curry leaves खाते हैं fresh curry leaves जो पत्ती होती है उसको wash करके दो curry leaves पत्ती अगर daily खाते हैं तो भी बहुत आपको फायता मिलेगा तो इसे बनाए लगाए नुस्खा आज का कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताईएगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजेगा और शेर कीजेगा चैनल में न्यू है और फर्स टाइम आए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजे चली फिर से मिलते हैं एक एनदर रेमिडी की साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार अपना ध्यान रखे